अरे रिशीवर हाथ मत जोड़िये इससे पहले की गड़बर हो जाए अपनी नमसकार मुत्रा को आशिरवाद मुत्रा में बदल दीजिये बात को समझे मैंने ये अवतार, मैया और लल्ला के अद्बुच जमबंद का अनुभव करने के लिए लिया है पर आपकी भावुकता के कारण यदि मैया को मेरा सत्य पता चल गया तो ये समबंद ही बदल जाएगा अब आप सब कुछ जान चुके हैं रिशिवर इसलिए अब मेरे सामने हाथ जोड़कर मेरे सत्य को जागर मत कीची अपने शिश्य वसुदेव के पुत्र के रूप में मुझे आशिरवात दीची मैं अब आभर मेरे सामने की और प्राइव मेरे सामने कीह जाएगा ये ये बर ये वहाँ आप महुन क्यों है और आपकी आखों में यह आसू सब कुछ ठीक है ना आप तो आप हुमारे लल्ला का नामकरन करोगे ना इन दोनों का नामकरन करना मेरा सौभाग होगा पुत्री परन्तो ये गोपनी रूप से करना होगा अवश्य ही स्वामी का अग्रह होगा अपनी संतान का नामकरन संसकार करना एक मा के लिए उत्सब से कम नहीं होता है पर ये छुपकर करना होगा आप दोनों को स्विकार तो है ना जैसे आपकी आज्या गुरुदेव स्विकार है गुरुदेव तो फिर कहां करना है हमें नामकरन का प्रबंद आप कुरुदेव मंदिर सही रहेगो उससे पवित्रिस्थान तो हो ही नहीं सकता है मैं कुछ समय इन बालकों के साथ व्यतीत करना चाहूंगा ये तो इनका स्वभाग क्यों होगा हमें आग्या तीछे प्रभू स्वयम भगवान होकर भी आपको बंदी ग्रह में जिन्म लेना पड़ा अब अपनी मा को छोड़कर दूसरी मा के यहां पलना पड़ रहा है जब से गोकुल आये हैं छुप छुप कर रहना पड़ रहा है इतनी नन्ही सी अवस्था में दुष्ट कंस के कितने ही आक्रमणों का सामना कर चुके हैं आप और जिस उत्सम में सभी सप्तरिश्यों और सभी देवी देवताओं को साक्षी बन कराना चाहिए उस नाम करन उत्सब को यहां एकांत में करना पड़ रहा है क्यों प्रभू? इतने कष्टों को सहकर यह अवतार क्यों लिया है आपने? दुष्टों का नाश करने के लिए धर्म की स्थापना करने के लिए और सबसे अधिक मैया की ममता का अनुभव करने के लिए पर इसके लिए इतने कष्ट? मानव जीवन लिया है तो कष्ट तो उठाने ही पड़ेंगे रिशिवर मानव जीवन की आँच जला रही है फिर भी आप मुस्कुरा रहे हैं प्रभू ये कैसा अनुखा अवतार है? आँच में जल कर भी यदि मैं नहीं मुस्कुराऊंगा तो अपने भक्तों को क्या शिक्षा दूँगा मैं? आज एक कंस का प्रकुप है बविश्य में सहस्रो कंस होंगे और आने वाले युगों में होंगे अंगिनत कंस उस समय मेरे भक्तों को पता होना चाहिए कि अपने कश्टों को कैसे जहना है और धर्म के पत पर अडिक कैसे रहना है? आप धन्य है प्रभू देखास्ती जब सिह तहारता है तो वन के सभी जीव जन्तु इकठे हो ही जाते हैं वो सब जो मेरा विश्वास पात्र होने का अधिकार और ये सिहासन पाना चाहते हैं सामने आएं बुद्धी के बिना बल अपंग होता है महराज और मेरे पास बुद्धी और बल दोनों हैं आपके बल आदेश दीजिए किसका संगार करना है सारी त्यारी हो गई बोलो आप गुरु देख को बुला लो मैं रोनी जिज्जी और बालकों को ले आती हूं या सुदा तुम रूस्ट तो ना होना मतसे मैं भला रूस्ट क्यों होने लगी नहीं तुम जो उत्सव बड़े दुमधाम से करना चाहती थी और बहुत प्रसन्न हूं मैं कि हमारे लल्ला का नामकरन स्वयम रिसी गर्ग पूरे बिदी विधान से कर रहो है मैं समझ गई हूं कुछ सब बड़ा हो या ना हो प्रसन्नता बड़ी होनी चाहिए अरे मैं तो इत्ती उत्साहित हूं कि दोनों भाईयों का नामकरन आज के सुब मोर्थ पे हो रहो है तो इससे पहले जो बीच जाए जाओ आपे बलालो यहां सब के सब एक से बढ़कर एक है तो फिर अपने कारे के लिए किसका चुनाओ सबसे पहले काम मेरा सामर्थ्य तो आपने अभी तक देखा ही नहीं माराज चुटकी बजाकर शत्रों का विनाश कर सकता हूं मैं कि तो आपने तो बताय ही नहीं कि करना क्या है वद्ध वद्ध करना है एक नवजात बालक का वद्ध उसे साधारन बालक मत समझना गोकुल में नंद के घर पल रहा वद्ध विश्णों का अवतार है क्या हुआ इतना सन्नाटा के इंचा गया है क्यामा कीजे माहराज पर मैं नंधे बालकों के साथ हिंसा नहीं करदा क्रिश्णों अवतार बड़ा चलिया है माहराज मैं उसका मुख भी नहीं देख ला जाता जाने दो इन्हें ऐसे भी सिहासन के लिए मुझे कायरों की कोई आवशकता नहीं जाने दो दुर्जय क्या कहा था मैंने मैंने कहा था केवल वहीं आएं जिनके हिर्दे में साहस का जौला मुखी धधकता हो जिनकी तलवारें परवतों का सीना चीरने के लिए व्याकुल हो जिनकी संकल्प शत्ती इतनी दिर्ड हो कि वो मृत्यू मृत्यू से टक कर ले जें वही होगा इस सिंगासन का असली अधिकारी है महराज ना तो आपके दिये इस सम्मान का कोई मुल्य रह गया है और ना ही आपके भाय का अभी अभी आपने ही कहा था न कि जब वन में कोई सिहत हारता है तो उस वन के सभी जीव जन्तू एक जगा इकत्रित हो जाते हैं परंतु उसी वन में जब कोई बबबर सिह धारता है तो वही जीव जन्तू भाय के मारे इधर उदर भागने लगते हैं निश्चित ही वो बालक इन सब के लिए बबर सिह बन चुका है उसका भाय हमारे समराज्चे की नीव हिला रहा है माराज हे नारायन मेरा मार्क दर्शन कीजिए हे महसरस्वती मुझे आशिरवाद दीजिए ताकि मैं दोनों बालकों के लिए सर्वुत्तम नामों का चुनाओं कर पाओं आपके पुत्र को बड़े भाई के करतव का निर्वाह करना है और इस दायत्व को प्रभु श्री राम से अच्छा किसने निवाया है जैसा अटूट संबंध उनका अपने भाईयों के साथ था मैं श्री नारैंड से प्राथना करता हूँ कि वैसा ही प्रेमपूर्ण संबंध इसका भी अपने चोटे भाई के साथ हो इसलिए इसका नाम राम हो इसलिए इसका नाम राम इसलिए इसका नाम बड़े भाई में आदर्श नियाय संकल्ब बल के साथ शारिरिक बल भी होना चाहिए मैं देख पा रहा हूँ ये बालक इन सब बलों के लिए जाना जाएगा इसलिए जो नाम इसके व्यक्तित के लिए सबसे उचित है वो है बलराम अल्दाओ तो फेर उसका नाम बल राम रखनाँ कैसा अद्भूत संयोग है रिसिवर जब इसके जन्म की सूचना देने में वसुदेव भहिया के पास मतुरा गया था तब उन्होंने भी यही नाम रखा था बलराम यह संयोग नहीं नाराइन की इच्छा है नंदराज बलराम से अधिक उप्युक्त नाम इस बलराम के लिए कुछ और हो ही नहीं सकता है पर मैं तो दाओ कहकर ही बुलाओंगा इन्हें बलडाओ बलराम इस मतुरा में अधिक पास में है सुना पुत्र, आज से तुम्हारा नाम होगा बलराम, बलराम, बलराम कुरुदेर, कितना अध्भोत नाम दिऊ है आपने से, अब मेरे लल्ला को भी ऐसा ही कोई उत्तम सा नाम दे दू ये कठिन दायत्व, आपने ही मुझे सौपा है प्रभू, इससे निभाने की शमता भी आप ही देजिए कर दो झाल, झाल, झाल! लाल वाल वाल भी और ठाउ अ क्रेशिर श्यों अ लीー क्रेशिम्ट श्यों प्रेशिर। क्लेशिक शॉलिष शॉलlying क्लेशिर्ट कॉνεशिर्ट जाँ छोड़ने से कि आए यह थो प्रोडे उढून्ह, आए नी数 मोदे साफित है, तो आपै ऑला सित्था. आपै को आए लोलोrahॉ बूद नाणाना दिह ज़से भ प्रहार अचे, ज दे यॉनए दे यॉनी आठरा, δेलrä यॉर्णा धा यॉर्णा कर दो कर दो कर दो कर दो कर बना है कमलकान से अर्थात वो जो श्री पती विष्णों जैसा हो री री की उत्पत्ती हुई है श्री राम से अर्थात वो जो सब के हिर्दय में बस जाए श्र एश्वरी के स्वामी विष्णों के लिए अर्थात वो जो समरिद्धी लेकर आए और ना ना है नरसिंग के लिए अर्थात वो जो रक्षा करे और अंत में आकार की मात्रा सूचक है अगनी देव का अर्थात वो जो स्वयम तपकर सब को पवित्र कर दे स्वयम तपकर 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 के वह नम है कि बीजिशन कि नम है कृष्ञ वह नम है कृष्ञ नम है कृष्ञ खुर्ष्ण। खुर्ष्ण। कृष्ण। यशो मति मैयाँ के नन्दिलाला असुरी कार्ये करने वालों के लिए कृष्ण नामकार्थ एक और भी होगा वो घनी अंधेरी रात जिसमें इसने जन्म लिया पर इससे जो प्रेम करते हैं उन सभी के लिए कृष्ण नामकार्थ होगा अतुली सुंदर्ता और अथा प्रेम इन दोनों विशेस्ताओं का साख्षात स्वरूप होगा ये क्रिष्ण क्रिष्ण जे नाम अनंत काल तक स्मरन किया जाता रहेगो जे तेरी महिया का असरवाब संसार मुझे क्रिष्ण बुलाए या नील मनी कहकर पुकारे मैं रहूंगा तो बस यशुमती महिया का नंदलाला गुरुदेव आपने मेरे लला को इत्ता प्यारा नाम दियो है उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद एक बार गोपियों को पता चलेगो तो देखना कैसे रटने लगेंगी मेरे लला का नाम इससे पहले कि आप सब बाहर जाकर किसी और को बताएं एक कर्मकांड शेश है नामकरन के बाद पिता को आशिरवाद के रूप में कुछ न कुछ उपहार बालक को अवश्य देना चाहिए मैं क्या दू? वासुदे मेरे शिश्य है और उनकी अनुपस्थिती में ये दायत्व मैं निभाऊंगा इसे अपने पिता की उड़ से सुईकार करो पुत्र कल्यान ल्यान क्या दूम है इसे? आप सोच क्या रहे हो? आसे बात दो ना अपने क्रिस्न को है ये सोचरों के लल्ला को क्या दू? लल्ला तु सुहमी बता दे तुझी क्या चाहिए? देखो जी, लल्ला ने ही आपके उल्जन समाप कर दी मेरा असिरवाद के तेरा जे नाम क्रिश्न तेरी प्रजा के लिए बहुत हितकारी हूँ गुर्वर? आप भी इसे आशिरवाद दे जिनके आशिरवाद से ये पूरा संसार संचालित होता है उन्हें मैं क्या आशिरवाद दू? आपने तो मुझे मेरा नाम दिया है रिशीवर ये तो मेरा स्वभाग्य था प्रभू कि आपने इस कार्य के लिए मुझे चुना पर आपका कार्य भी समाप नहीं हुआ रिशीवर एक विन्ती और है मेरी आज्या दीजी प्रभू क्या करना होगा मुझे? बाबा को मेरी वास्तविक पहचान बतानी होगी आपको और इन्हें इस बात के लिए मनाना होगा कि ये मैया को कभी भी मेरा सत्य पता ना चलने दे पर प्रभू मैं ये कैसा कर पाऊँगा? आप ये कर पाएंगे रिशीवर क्योंकि अब आप इस क्रिश्ण अफदार के मुख्य उदेश को जानते हैं क्रिश्ण बंद करो ये दोनिया क्या दोनिया बंद करो बंद करो क्या सुनाई दे रहा है आपके? ये ये श्याद तुम रस चानों में गुज़ रहा है भाण होगी पुर, दो! पुरूच। रुकुर। दोश्य। दोश्य। कुछे भाना? दोश्य। आप भूल रहे हैं कि आप मतुरा नरेश है। आप तरन्स हैं आप और किसी भी व्यक्ति, वस्तु या घटा से महाराज कंज इतने व्याठित नहीं हो सकते कि वो सुद्बुक को बैठे स्वयम को संभालिये महाराज बंद हो गई बंद गई बंद हो गया वा स्वार, बंद हो गई वो ध्वनिया रापी यू मत सोचना कि मैं तुम्हें सुन नहीं रहा था तुम सत्य कह रही हो मैं कंस हो किसी भी व्यक्ति, वस्तु या घटना से व्याठित नहीं हो सकता दुरजन जीवाराज इस सेहासंग को पुनस्थापित करो यदि कोई भी योग्य इसे स्वयम सिद्ध करने नहीं आता तो मुझे पता है मुझे क्या करना है कैसे उस दुष्ट बालक का संधार करना है मैं भने भाते जानता है ये दायत्व आपको ही निभाना होगा रिशिवर इससे दो लाब होंगे एक तो मेरे बाबा कंस के कारण होने वाली चिंता से मुक्त हो जाएंगे और आवशक्ता पढ़ने पर मेरी पहचान को महिया से सुरक्षित रखने में सहायता भी करेंगे नंदराज, अब बलराम और कृष्ण दोनों को भोग लग गई होगी प्रणाम गुरुदेव प्रणाम गुरुदेव गुरुदेव, अब आप भी ब्रिस्त्राम कर लीचे नहीं नंदराज, मुझे शेगरी मत्रा पहुँचना है राजा वासुदेव और रानी देव की मेरी प्रतीक्षा कर रहे होंगे पर इससे पहले कि मैं जाओं, मुझे आपको कुछ बताना है गुरुदेव, आपके ललाट पर बल पड़ गए सब कुछ ठीक तो है न? कहीं आप मुझे कंस के बारे में तो ना बताना चाहते कुरुदेव, मैं जानता हूँ के कंस नवजाशिशों की हत्या करवार हो है कंस नहीं, कृष्ण के बारे में कुछ कहना है मुझे बताईए गुरुदेव, मैं एक ऐसा सत्य बताने जा रहा हूँ नंदराज जो है तो वर्दान, पर उससे सुईकारना आपके लिए बहुत कठिन होगा गुरुदेव, आप जो कह रहे हैं वो, मैं समझ ना पारो बताईए ना बताईए ना गुरुबर सत्य यहे नंदराज कृष्ण राजा वासुदेव के पुत्र हैं कृष्ण राजा वासुदेव के पुत्र हैं और वो कोई साधरन बालक नहीं है सोयम श्री हरी विष्णू के अवतार हैं और वो कोई साधरन बालक नहीं है सोयम श्री हरी विष्णू के अवतार है अच्छो विचे इतने लग रहा है कौन हो तूम? मैं, मैं हूँ, श्री विष्णू कावदार है सेफ, कैसे संभव गुर्टेव? वो तो, वो तो नंटा सा बालक है वो तो, वो तो नंटा सा बालक है अच्छी नराहिंगा प्थर कैसे हो सकतो है और गुरुदेव, आप ये सोच में कैसे सकते हैं कि वो तेरा लल्ला प्रसुदेव भईया का पोतर है यही सत्य है नंदराज पिछले जन में मिले वर्दान का फल है यह मैं आपकी संतान के रूप में अवश्या हूँगा इन्तो उसके लिए आपको मेरे अगले अवतार के बाद एक और अवतार की प्रतिक्षा करनी होगी क्योंकि अगले जन के लिए मैं पहले ही ये वर्दान माता देवकी को दे चुका हूँ इस समय मैं विवश्या हूँ इद्टो मैं आपको वचन देता मैं आपको बचन देता हूं आपकी संतान बनकर रवश्या हूंगा रभू श्री हरी को अपने सामने देखकर मेरी व्याफुलता का बान पूट गया है दो जन्म बहुत बड़ा समय होता है स्वामी अपने पुत्त्र के रूप में हरी को गोद में खिलाने के लिए अब मैं और दो जन्मों तक प्रतिक्षा नहीं कर सकती धरा माता देवकी को मैं पहले ही वचन दे चुका हूँ इसलिए विधी के विधान के अनुसार मुझे उन्हीं का पुत्र बन कर जन्म लेना होगा किन्तु आपकी आतुरता का अनुभव करने के बाद अब मैं भी आपका स्ने पाने से स्वयम को और वंचित नहीं रख सकता ये जो भी हो रहा है प्रभू की ही लीला है कृष्ण के जन्म के तुरंत बाद भगवान विश्णू के आदेश पर वासुदेव जी के यहां आना पड़ा और आपकी और रानी अशुदा की पुत्री को अपने पुत्र के साथ बदलना पड़ा और इस तरह कृष्णू आपके और रानी अशुदा के पुत्र बन गए आपने सही गई थी गुरुदे कि सुनने में तो वर्दान ही लगतो और इससे स्विगार करना ताही कठेग जब यह सुदा को इस बात का पता चलेगो तु उसे कैसा लगेगो अपने नाम का अर्थ अच्छे से सुनो है न तुने उसका हर एक अच्छर भगवान स्री नारायन से संबंधित है जैसे उने का सोरूप है तु बस मैया यह सत्य आप से छुपा रहे इसी कारण बाबा के लिए यह जानना अवश्यक है फिर चाहे इसे स्विगार करना उनके लिए कितना भी कष्ट दायक क्यों ना हो नहीं नन्द यह सत्य उन्हें आप नहीं बताएंगे स्वेम प्रभू ने मुझसे कहा है किसी और प्राणी को इसके बारे में भनक तक नहीं लगनी चाहिए और रानी अशुदा को तो बिलकुल नहीं गुरुवर, घंस के आक्रमनों के जानकारी असुदा से पहले ही चुपाँगा रखना कठिन था अब इतना बड़ा सत्य मैं असुदा से कैसे चुपाँगो आपको चुपाना ही होगा नन्द राज यही प्रभू की इच्छा है और क्यों गुरुवर ताकि नारायन अपनी मैया की मम्ता का अनुभव कर पाएं यही तो उनके अवतार का मुख्य उद्देश है मुख्य उद्देश? हा नन्द राज, नर नारायन के अवतार में अपनी तपस्या करते समय प्रभू ने जो अनुभव किया था उसके कारण मम्ता के सुख का अनुभव करने के लिए प्रभू व्याकुल हो उठे थे ऐसा क्या हुआ था? मुझे भी बताई हो सकता है यह बात इस सत्य को स्विगार करने में परिस्ताहिता करे बहुत समय पहली की भात है अनेक देवी देवता परम प्रभू विष्णू के पास बैकुंट गए थे वहां प्रभू की आँखों में आसु देखकर वो सब इस्तब्द रह गए रभू आपके आँखों में आसु कि आप सब तो जानते हैं इरन्य कशब को मारने के लिए मैंने नर्से अर्थाद आधे मानव और आधे सिह के रूप में अफ्तार लिया था उस राक्षस का वद्द करने के बाद नर और से दोनों भागों ने अलग-अलग होकर नर और नारायन के रूप में पुनह जन लिया वर्तमान में वो दोनों बद्रिक आश्रम में तपस्या कर रहे हैं आज उन दोनों ने कुछ ऐसा देखा जिसने मुझे भी भावुक कर दिया सखा ये युवक कौन है निकट के एक गाउं के धनी व्यापारी का पुत्र है ये प्रतीक संध्या वन के उस पार ही अपनी प्रियसी से मिलने जाता है और फिर रात्री भर उस नर्तकी के साथ सहवास करने के बाद सुभे अपने निवास को लौट आता है यदि यही इसका नित्य करम है तो फिर आज ये इतने तनाव में क्यूं है कल रात्री प्रेम क्रिया के मध्या उस नर्तकी ने इससे पूछा ये सबसे अधिक प्रेम किस्से करता है जब इसने कहा तुम से तो वो बोली तुम्हें अपने प्रेम को सिद्ध करना होगा अपनी मा के हिरदय को उसके तन से अलब कर मुझे सौपना होगा मा का हिरदय ये जिग्यासा यक्षप्रश्न बनकर पूरे दिन नर और नारायन के मस्तिष्क में कौन थी रही उन्होंगे संध्यआ होने तंक वही नदी किनारे प्रतीक्षा करने का निर्णय लिया ताकि वो ये जान सके कि क्या वो युवक अपनी कुरूर प्रयेसी को छूड़ेगा या वासना में अंधा होकर अपनी ही माता की हत्या करने का जगन्य अपरात करेगा अब उसके वन पार करने का समय बीच चुका है युवक ने विवेक का परिज़े दिया है सखा हे प्रभू आपका कोटी-कोटी धन्यवाद सखा सखा मुझे बताओ जो अकल्पनी ये था कहीं वो घट तो नहीं गया जब इस युवक की माँ को इसकी प्रेयसी की कुरूर मांग के बारे में पता चला तो जो इसने किया वो इस समस संसार में केवल एक माँ ही कर सकती है बस इतनी से बात संभाल के मेरे बेटेल कहीं चोटना लग जाए तुझे संभाल के मेरे बेटे कहीं चोटना लग जाए तुझे ये तो उसकी मा की पुकार है माँ मैंने क्या कर दिया माँ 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 जाए तुझे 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 पुकार वह जाए तुझे जो हो रहा है और जो भी होता है सब उनकी ही इच्छा से होता है नंदराज इसलिए आगे का मार्ग भी वही दिखाएंगे अब मैं चलता हूं नंदराज राजा वसुदेव और रानी देव की नामकरण के बारे में जानने के लिए व्याकुल हो रहे होंगे स्थी यह नंदराज क्रिष्ण राजा वसुदेव के पुत्र हैं नंदराज अपने आपको संभालिए और शांतिशित से घर लोटिए और हाँ इस्मरन रखिए कि प्रभू ने आपको बहुत ही बड़ा उत्तरदायत्व सौपा है आपको उसे निभाना ही होगा प्रभू आपको शक्ती दे आप बहुत सौभागशाली हैं नंदराज जो प्रभू आपके घर पल रहे हैं उनके बारे में सोचिए जिनके यहां प्रभू ने जन्म लिया है वो दोनों तो प्रभू की बाल लीलाओं से पुरी तरह से बन्चित है कहा रह गए तेरे बाबा लल्ला जे आए क्यों ना आपता मेरा लल्ला मेरा ना है वो तो मेरे आराध्य नारायन का अवतार और जे बात मुझे यह सोदा से छुपानी बाबा वहीं खड़े मत रहू अब आभी जाओ ना एक पग भी आगे बढ़ाने का सास ना हो रो मेरा है प्रभू आप ही बताओ अपने आराध्य देखो अपने हिष्ट देव को अपने लल्ला के रूप में कैसे देख पाऊंगो में मैं जानता हूँ बाबा ये बहुत कठिन है पर भीतर तो आओ अब आभी जाओ बाबा ऐसे बाहर कब तक खड़े रहोंगे आप बस बाबा बस आजाओ बीतर आओ ना आओ ना समझो जब तु इधर उदर भाग रहो होगो तो तुझे बुलाने के लिए मैं तुझे ऐसे पुकारूंगी क्रेश्न और कि यह जब तु सयतानी करेगो ना चला मएजा को तंग करेगो तो मैं तुझे क्रोध मैं ऐसे बिलाऊंगी क्रेश्न न से सत्य पतो न है कि इसलिए किती अच्छी तरह से मय संबया होने का करतव्य निभा रही ये पर मैं मैं अब बाबा होने का कर्तव पे कैसे निभा पाऊंगो? साबधान! इत्ती अच्छी लगी तुझे बाबा के दीजे माला? के मुँ में ले लियो तुने? चे मुँ में लेने के बस तु ना है लल्ला? जैसे यह सुदा आपको एक माईया की तरह सीखते रही है मैं आपको बाबा की तरह चिक्सा कैसे दे पाऊंगो प्रभू? क्रेश्न! अभी मना किया ना माईया ने? जे तु प्रभू को ही डाट रही है साबधान जो फिर से मुँ में लिया तो! यह सुदा! तुम्हें पता भी है तुम किस पर क्रोधित हो रही है? हाँ? अपने लल्ला पर? और किस पर? मेरे कहने कार्थ जे है कि तुम्हें सच में पता भी है जे कौन है? जे! सेम प्रभू ने मुझसे कहा है किसी और प्राणी को इसके बारे में भनक तक नहीं लगनी चाहिए! और रानी अशुदा को तो बिल्कुल नहीं! और रानी अशुदा को तो बिल्कुल नहीं! और रानी अशुदा को तो बिल्कुल नहीं! मा और बाबा को तो अधिकार होता है न, प्रेम करने का भी और वूल पर डाटने का भी पस यही बात आपको समझनी है बाबा, फिर सब पहले जैसा हो जाएगा मैं समझतो हूँ जे, पर जे बिचार के, जे केवल हमारा पुत्र ना है जे सोयम नारहिण का अवदार भी है, इसे अपने मन से निकाल ना पार हो मैं ओहो, आपको समझाना तो मैया को संभालने से भी अधिक अठिन है बाबा लला, अरे लला, जाशोदा जी, आपने हमें नामकरण के लिए ना बुलायो कोई बात ना है, लेकिन ये तो बताओ कि लला का नाम क्या रखो है हाँ भावी, बताओ लो, हाँ जी जी, अब और पर तिछाना हो रही हमसे इसका नाम रखो है क्रिष्ण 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 बहुत प्यारा नाम है, लेकिन थोड़ा कठीन है मैं तो इसे किसन भुलाओगी सही कहो मैं भी इसे प्रेम से किसन ही कहूंगी क्यो किसन मेरे लिए तो जे, किसन है क्या कर रही है इसब बाबा इन सब के लिए मैं केवल कृष्ण हूँ भगवान नहीं बस अब आप भी शीख रही समझ जाओ ना ये अरे तुम सब हाँ हाँ बूरा मुझे भी लग रहो है सारी की सारी पहले दिन मेरे लला का नाम बिगाड रही है किन्तु इसमें भी इन सब का प्रेम ही चुपा है और हम सब को प्रेम से भगवान को भी प्यारा सा नाम दे देते हैं है ना? हाँ सत्ते तो जे है कि क्रिस्न नाम बहुत अच्छा है किन्तु मैं भी अपने लला को प्रेम का नाम देना चाहती हूँ कानहा बुलाऊंगे इसे, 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 कानहा बुलाऊंगे, कानहा बुलाऊंगे, कानहा बुलाऊंगे, कानहा बुलाऊंगे, कानहा बुलाऊंगे, कानहा बुलाऊंगे, कानहा आप भी बुलाओ ना एसे आप एक बुला कर देखो छट पे पलट कर देखेगो आपको जह हमारा नटखटकान हाँ प्रभू जह सब आपका सत्य ना जानती पर मैं जानतो अब इस मुख से आपका नाम केवल भक्ति भाव से ही निकल सकतो है भाथ सल्लिभाह हुसे Monsieur जी के लल्ला कभी तो नामकरन हुआ था ना अपने लल्ला के साथ प्राब्ली क्या नाम रखा गया है इसата में बोलो जी हाँ भावी बोलो ना बोलो जी ना मरेखो लाण देखो सब के सब रोईनी जिन जी के पास? मैं अभी आई, हाँ? सुनो जी, आप लल्ला को समालो, मैं अभी आई रोईना मैं, मैं कैसे इंदिये प्रभू, ललल्ला जी क्या मैं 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 कर रहे हो? क्या होगो है आपको? मैं सिगरी आ जाओंगे यसो दस मुझसे दूर कब तक रहोगे बाबा? एक बार मेरी और देखो तो सही पार खॉरी टो सही आप लुद भार प्रबूप, मुझे दुविधा में डालकर आप मुश्कुरा रहे हैं जह कैसी परिक्सा है? ये क्या कर रहे हैं आप? पिता का स्थान पुत्र के चड़नों में नहीं होता पुत्र के सिर के उपर होता है उनका हाथ उनका वर्द हैस्त प्रभू, आप चाहते हो कि मैं आपका सत्ती यसोदा को न बताओ यसोदा चाहती है कि मैं आपको लल्ला की तरह है अपने गोड में उठा कर आपसे बाते करूँ मेरी आखें चाहती है कि मैं आपको अपने इस्त देव अपने आराध्य के स्वरूप में देखू और मेरा रिदे, मेरा रिदे चाहतो है कि मैं आपको अपने पुत्र के स्वरूप में देखू अब अब आप भी बताओ प्रभू अब मैं इस परिस्थिती में क्या करूँ मुझे कुछ समझ में ना आरो आपी का आपी का आशरा है प्रभू आपी को साहिता करनी होगी आपी बताइए किस प्रकार एक भग्त अपने भगवान को अपने लल्ला के स्वरूप में देखे उसे अपने हाथों में उठाए उसे खेलाए उसके सथ बाते करे कैसे वो उसका लालन पालन करे अपने पुत्र के स्वरूप में प्रभू मुझे मुझे कुछ समझ में ना रूँ सहाइता करो प्रभू चिंता मत कीजिये बाबा आपके सभी प्रश्णों का उत्तर शीग्रही मिलेगा आपको रिशीगर्ग पधारे है महाराज रिराज प्रश्णों का उत्तर शीगर्णों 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 का उत्तर शीगर् तो महान मतराधीश कंस के दरबार में ऐसे सम्मान होदा है रिशिमुनियों का नहीं नहीं रिशिदा ये तो केवल एक उधारन है कि कैसे एक विश्मु भक्त का समान नहीं किया जाना चाहिए तब तो अच्छा ही है मैं यहां तुमसे सम्मान की अभिलाशा लेकर नहीं आया हूँ मैं यहां देवकी और वसुदेव से भेट की इच्छा लेकर आया हूँ क्यों? मेरे विरुद कोई शड्यांत्र रचना चाहते हो जो सदेव दूसरों के विरुद शड्यांत्र करता है उसका संपूर्ण जीवन इसी भ्रह्म में बीचता है कि सारा संसार उसके लिए शड्यांत्र कर रहा है परन्तु अन्य व्यक्तियों के पास इससे भी अत्यधिक महत्वपूर्ण कार्ये होते हैं करने के लिए ये महत्वपूर्ण कार्ये करने की आपकी ये इच्छा इस दर्बार में पूर्ण नहीं होगी रिशिवार मैं आपको उन दोनों से भेट करने की आग्या नहीं दूँगा कैसे रोकोगे मुझे कैसे बड़ा ही विचित्र प्रश्न है इन तो इसका उत्तर बड़ा ही सरल है रिशीवर जानते हैं मेरे दिन का आरंब कैसे होता है किसी ना किसी का संहार करके और यदि एक संहार और हो जाएगा तो मुझे क्या अंतर पड़ेगा स्वयम से एक प्रश्न पूछो कंस मेरा संहार करने के लिए मेरा संहार करने की लिए जिस संकल्ब शक्ति की आवश्यक्ता है वो है तुम मैं कर पाओगे मेरा संहार जिस नंकल्व शक्ति कि आवजशकता है, वो है तूम मैं, करपाोगे मेरा संधार, बोलो कंस, यदी मैने श्राप दे दिया, तो तुमारा कौन सा कबच, उसे स्त्य होने से रोग पाएगा。 बोलो कंस यदि मैंने श्राब दे दिया यदि मैंने श्राब दे दिया तो तुमारा कौन सा कबच उसे सत्य होने से रोख पाएगा रिशीवर यदि आपके रिदे में स्वामे के विरुद्ध शडियंत्र करने की इच्छा नहीं है तो महराज भी आपको किसी से भेट करने से रोगना नहीं चाहेंगे है ना महराज हां आप उन दोनों से भेट कर सकते हैं दुर्जान इन सब पर द्रिष्टी रखो अब सब कुछ सुन कराना सब कुछ कुछ भी छूटना नहीं चाहिए जाओ लगता है प्राप्ति राजकारे सीख रही है मुझसे कुछ इस तमय पर सही सुझाब दिया तुमने प्राप्ति अब असानी से पता लग जाएगा कि रिशीगर के यहां आने का वास्तविक कारण क्या है महराज क्या असान आने कारण करूब दब कारण के लगएएविक आने है क्या है वाणने क्या गुछ सुहेम नारायन मेरे घर में है तो चिफूल उनके चरणों में क्यों चड़ा रहूं चिफ यार को मेरा लल्ला किन्तु बुरे दिर्ष्टी वाला टीका लगाना तो भूले गई तेरी मैया अब यार नहीं बाबा यह मत करो मैया आ रही है उन्हें पता चल जाएगा जब फूल तो आपके चरणों के लिए ही बने हैं प्रभू इन्हें स्विकार करें बाबा यह सत्य मैंने आपको अपना साथ बेने के लिए बताया था अपने आपको फसाने के लिए थोड़े ना ना रहा है ना रहा है ना रहा है तरणाम पंड़ जी नंदराज जी रानी जी बिटिया के पाव भारी थे ना तोसे लिवाने संधियाने चला गया था वहां कुछ अधिकी समय लग गया हूँ आज वापस आया तो पता चलो कि स्वयम गर्गरिसी ने लल्ला का नाम रखो है सो मिलने चला है क्या नाम मिलो है इसे उन्होंने लल्ला का नाम क्रिस्न रखो है उन्होंने लल्ला का नाम क्रिष्ण रखो है क्रिष्ण आ हा हा उत्तम अति उत्तम भहुत मधुर नाम है ऐसा अलग तो है जैसे आप स्वायम स्री नारेन का नाम ले रहे स्थिती को और गंभीर मत बनाओ पंदिची आपको तो बाबा के प्रश्णों का उत्तर देना है एक बार मेरी ओर देख लो आपको स्वायम ही पता चल जाएगा कि आपको इस समस्या को कैसे सुल जाना है पंदिची मेरे लल्ला को टक्टकी बांद के देखे क्यों जा रहे प्राइब के प्राइब के लिए एक प्राइब का उत्तर आपको बांद के देखे हैं